शनी देव की आज्या का पालन ही तेरी हर दूविधा का अंत है तू अपने पती को विवश कर दे कि वो तेरे वचन की रक्षा के लिए सुरुची से विवा कर ले अनिता भयानक संक्टों का सामना करने के लिए प्रस्तुत हो जा और देख कि शनी देव के क्रोद का प्रभाव कितना भयानक और कितना फिलाशक है अही उठो सुनिती उठो यदि अब भी तुम सोई रही तो शनी देव का क्रोद तुम्हारे हर सोभागे को भयानक दूर्भागे में बदल देगा सुनिती क्या तुम्हे अपने देश, कुल और अपने पती से अपनी नीद्रापलिय है क्या तुम स्वेच्छा से अपने महान पती महराज उत्तानपाद का नाम कलंकित कर्मी की इच्छुक हो क्या तुम स्वयम चुप चाप अपने पती को उपेक्षित और अपमाननित होते हुए देखती रहोगी नहीं तुम्हें क्या क्या रही है अपने स्वामी के सवभाग्य के लिए मैंने अपना सब कुछ दाओं पर लगा दिया है किन्तु मैं विवश हूं स्वयम मेरे प्रस्ताव की उपेक्षा कर रहे हैं मैं तुम्हारे द्विद निश्चर से भली भांधी परिचित हूं जब तुम राजकुमारी सुरूची की कठीन स्विकृती को प्राप्त करने में सफल हो सकती हो तो महराज उपतान पात्फों दूसरे विवाह के लिए प्रस्तुत करना तुम्हारे लिए अत्यंत सरल है किन्तु कैसे स्वामी मेरी बात सुनने के लिए प्रस्तुती नहीं इसका निर्णे तुम्हें करना है अपने ध्रणिश्चे से अपने देश, कुल और स्वामी की रक्षा करने का उपाय सोचो सुनिती अन्य था, शनिदेव का क्रोध और कूद्रिष्टी कमपिला देश को ही नहीं, समस्त पृत्वी लोग का सर्वनाश कर देगी मैं स्वयम शनिदेव के क्रोध से भैबीत हूँ मुझे ग्यात है, शनिदेव कदापी अपने शत्रु को ख्षमा नहीं करते उनके प्रतिशोत का विश्पोर्ट कदापी धंता नहीं किन्तु मैं अपने स्वामी का क्या करूँ? करने को तो तुम बहुत कुछ कर सकती हो किन्तु मैं तुम्हें कुछ ऐसा वैसा करने का परामश नहीं दूँगी क्योंकि मैं तुम्हारे सदाचार से भली भांती परिचित हूँ महरानी सुनिती अपने विवेक से निरनाय करो कि ऐसी विशम परिस्तिती में तुम्हें क्या करना है सोचो सुनिती, सोचो, सोचो जब दप व्रत हे जगत पालक जगदीश्वर हे मनुकुल के आराध्य हे शर्णागत वजसल भगवान श्री विश्णु हमारे कुल पर कृपा करें त्या करें भक्त वजसल भगवन आपको क्या हुआ था महारानी जामी जगत पालक जगदीश्वर भगवान श्री विश्णु अनातों के नात है अपने भगतों पर वे सदाही कृपा द्रिश्टी बनाए रहते हैं उन पर विश्वास रखें महारानी मुझे भगवान विश्णु की कृपा पर पूर्ण विश्वास है किन्तु अपने भागे पर नहीं मेरा आपके कुल के लिए अभागन और कलंकित बनना उचित नहीं मेरे कारण आपका सुयश अपमानित हो ये में कदा भी स्विकार नहीं कर सकती आपको पाकर तो हम धन्य हो गया महारानी आप ऐसा क्यों सोचती हो स्वयम हमारे पिताश्री ने आपको हमारे युवराज की माता बनने की भविश्वानी की है नहीं स्वामी नहीं मैं माता नहीं बन सकती यदि आपने मेरी बात नहीं मानी तो शनी देव का क्रोध हमारे कुल पर दुर्भागी की काली चाय डाल कर हमारा सर्वनाश कर देगा महाराणी शनी देव ने हमारे अग्रज भईया प्रियवरत को भी अनेक प्रकास आतकित करने का दुस्साहस किया था किन्तु प्रभू किरपा के कारण ही वे शनी बाधा को नश्ट करने में सफल हुए संकट के इस घड़ी में मेरी भावनाओं को समझे महाराणी हमारा साथ दे महाराज मैं अपने संकटों के लिए भगवान विश्णु को और कश्ट देनी की इच्छुक नहीं हूं उस भागत की भक्ती ही संकट में पढ़ जाती है जो अपने कर्मों और कर्तवों को भूलकर हर दुख में भगवान को ही कश्ट देता रहता है विश्वास रखें आप ही अमारी युवराज की माताब बनेंगी श्री विश्णु की कृपा से में संकट का सामना करने में और के कारण क्या भविश्य आपको आलसी नहीं पुकारेगा मुझे भविश्य के संबोधन की चिंता नहीं है क्योंकि मैं वरतमान में जीता हूं मेरे भूत भविश्य वर्तमान का मात्र एक लक्ष है एक उद्देश्य है अपने अराद्दे श्री विश्णु की भक्ती में हर छण का समर्पड एक भक्त अपने भगवान से कृपा की आशा नहीं करेगा तो किसे करेगा महारानी तनिक सोची है महाराज क्या अपनी हर समस्या के लिए भगवान को पुकार कर हम उसी की प्रदान की हुई बहुमुले शक्तियों का अपमान नहीं करते महारानी सुने दिक कमपिला देश पर घिरा है संकट के कारणा आप विचलित हो गई है महाराज मैं वर्तमान से अधिक भविश्य को लेकर चिंतित हूँ मुझे भय है यदि समय रहते आपने मेरी प्रार्थना स्विकार नहीं की तो भविश्य मुझे कदाबिक शमा नहीं करेगा कीर्थी गाथा के पन्नों पर सुनिति का नाम अभागी, कलंकित और स्वार्थी नारी के रूप में लिखा जाएगा नहीं महारानी, आपका नाम तो भविश्य के प्रिष्टों पर त्याक की देवी के रूप में सदा सदा पिर्थी वासियों को गर्व की अनुगूती करवाता रहेगा स्वामी, मुझे प्रसंद करने के लिए आप भविश्य को अंदेखा कर रहे हैं मनुष्य जैसा सोचता है, सदा वैसा ही नहीं होता, और आपने स्वयम कहा था कि शनी देव ने आपको चुनोती दी है किन्तु मैं शनी देव की चुनोती से तनिक भी भायभीत नहीं हूँ, मैं भविश्य को दिखा देने का एक चुख हूँ, कि एक भगवत भग का शनी देव जैसी विद्भरंशक शक्तियां बाल भी भाका नहीं कर सकती है स्वामी, आप शनी देव से भली भाती परिचित हैं, वे अपने शत्रों को कदापिक शमा नहीं करते दुर्भाग इसे, वे आपकी जनम कुन्डली के शत्रुभा में प्रवेश कर गये हैं भाया प्रियवरत, शनी देव के प्रहार से इसी कारण बचे रहें, क्योंकि उनकी गुरु की महादश्या चल रही थी स्वामी, आप स्वयम संकट को आमंत्रित ना करें मुझे कुछ नहीं होगा महारामी, आप निशिंद रहें मेरी भक्ति की शक्ति के सन्मुख, शनी देव को पराजित होना ही होगा नहीं महाराज नहीं, मैं आपको इस बहनक संगश में नहीं उतरने दूगी आप सुरुचि से विवहा करके मेरे वचन की रक्षा करें आपको मेरी सौगंद सौगंद ना दे महारामी सौगंद ना दे कमपिला के भविश्य और सुनीति के सौभागी के लिए सौगंद आप दे दी गई है महाराज या तो आप मेरी सौगंद को खंडित कर दे क्या मेरे वचन की रक्षा करें मैं आपके सन्मुख अपनी पराजे को सुविकार करता हूँ मैं आपके एक्षा और वचन की रक्षा के लिए वच्देश की राजकुमारी सुरूची से विवाह करूंगा जासनिदेव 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 जब तप व्रत कुछ भी कहने के आव सकता नहीं है डाया हमें भली भात की ग्यात है कि हमारे आदेश की उपेक्षा करने का सहस विश्णु भक्तों में भी तो क्या स्वयम उस चलिया विश्णु में भी नहीं है आप सत्ति कह रहे हैं शनिदेव ज़ि उस चलिया विश्णु में सास होता तो वह वैकुंट में आयोजित बहा सम्मेलन में आपके निर्भीक घोशना का अवश्य विरोध करता तुम्हें स्मरण है ना रहू कि वैकुंट के महा सम्मेलन में हमने क्या घोशना की थी हली भाती स्मरण है शनिदेव आपने कहा था सब कोई सुने जो जीव एंत्रिदेवों से निराश होकर मेरी पूजा राधना तथा जब तब करेगा उसे मैं शनिदेव इच्छुक फल अवश्य प्रदान करूंगा आप सत्य कह रहे हैं शनिदेव महा सम्मेलन में विश्णु सहिप समस्त दुष्ट देवताओं के अहंकार को आपने खंडित कर दिया मेरी अविलाशा भी यही थी राहूब कि वो छलिया विश्णु महा सम्मेलन में मुझे चिनादी देने का सांस करता किन्तु वो तो भीरू निकला कोशणा गई नहीं अपेस्तु अपनी विद्वन्सक अयादक और मारक को दृष्टी का परिचे मा सम्मेलन में उपस्ते सभी देवताओं को देने का इच्छोग था किन्तु वे सब मेरे तेज के सन्मुख शर्णागत हो गए हाहा शनिदेव मुझे विष्णु का स्वभाव भलिभाती गया थे यह विष्णु मात्र खुचक्र की राजनीती ही उचित समस्ता है समुद्र मंधन के समय इस छलिया ने कैसा मोहिनी अवतार थारण किया था किन्तु आपके विद्भंसक शक्ति के सन्मुख महा सम्मेलन में इस विष्णु का छल प्रपंच खेल और राजनीती सब को स्वहा हो गया हाँ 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 क्या तुम्हें क्यात तहीं किस संसार का समस्त सब्सक्राइब हो गत्रेश चल कपट नेती अनेती नेती इस थे उद्रिष्टि के रिशा अभि महार्ण अंकार मुझमें ही तो आश्र पाते हैं और इतना ही नहीं पुस्चलिया विज्णू का चल भी मेरे क्रिपा के कारण जीवित है शनीदेव के क्रिपा के कारण मैं आपकी विद्वन्सक शक्तियों से अपरचित नहीं हूँ शनीदेव इसी कारण तो सूर्य और जंद्रमा जैसे तेजस्विक्राहों के तेज को बार-बार घंडित करने वाला ये परम्शक्ति शाली दैट्य सेनापती राहू आपका दास हो गया मैं आपकी विद्वन्सक शक्ति के सनमुक उस्हरी भक्त उत्तान पात को विवश्श होते देख मैं आती प्रसंड हूँ हाँ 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 हुआ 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 एक विश्णु भक्वेस प्रकार समस्याओं के माया चक्र में उलश्टे देखकर मैं अपना अनन्द शब्दों में व्यक्त ही कर सकता अब तुक देखा चनिदेव के आनकार युक्त कुद्रिष्टी का खेल वो दुष्ट विश्णु भक्त तान पाद एक के पस्चाद एक समस्याओं में खिर्ता चला जाएगा अदया अध्या स्वामी मैं तुम्हारी स्वामी निष्टा से प्रसंद हूँ तुम्हारे कारण मैं साड़े साथी को शमा करता हूँ वत्सदेश की राज कुमारी सुरुची से दुष्ट उत्तान पाद का दुसरा विवा उसके सर्वनाश का संकेत लेकर आएगा जब तब व्रत अब तो देवी सुरुची सत्य कह रहे है स्वामी आप अपने भविश्य की चिंता छोड़ दे मुझे आपके सामर्थन के अवशक्ता नहीं है रानी सुनिती क्यूंकि मैं कभी ऐसा नहीं कहती जिससे सामर्थन के अवशक्ता हो मेरा हर कथन सत्य का प्रमान है मारानी सुरुची, सुनिती कमपिला देश की पत्रानी है उनसे बात करते समय आप उनके सम्मान का विशेश ध्यान रखे हमें विश्वास है कि वस देश की राजकर्ण्या को अपने वरिष्टों का आदर और सम्मान करना भली भानती ग्यात होगा अपने विरिष्टों के आदर और सम्मान के हर पाट को मैंने भली बानती पड़ा है किन्तु क्या मारानी सुरुची स्वामी, अब रानी सुनिती कमपिला देश की पत्रानी नहीं है स्थब्दोर चकित होने की आवश्यक्ता नहीं है स्वामी अब कमपिला देश की पत्रानी का पद मुझे प्राप्त हो गया है स्वाम रानी सुनिती ने वच्छन के अनुसार आपने पत्रानी पद का अत्याग कर दिया है कि ऐसा न कह मारानी सुरुची पटरानी सुनीति का पटरानी पद आपकी इच्छा अत्वा इनके वचन पर निर्भार नहीं है यह पक्त तो हमारे बाता पिता के आशिरवाद और प्रजा की शुब कामनाओं से ही ने प्राप्त हुआ है क्या आपके वच्छन का इतना ही मौले है रानी सुनिति क्या आपने अपने स्वार्थ की पूर्ती के लिए हमें अनेक वच्छन दिये थे मैं आपके इस दुराचार को कथापी शमानी करूंगी रानी सुनिती मुझे अपने अधिकार लेने का मार्ग भली भांती ग्याक है आप मौन क्यों है रानी सुनिती मेरे प्रशन का उतर दे क्यों मिथ्य वचन देखर आपने हमारे भविश्य को नश कर दिया है स्वामी इस शुभावसर पर आप दोनों प्रसन रहे यही मेरी शुभ कामना है निश्चिंत रहे पट्रानी सुरुची अपने वचन को पूर्ण करने के लिए मैं अपने प्रान भी त्याग दूँगी किन्त उसे मिथ्या नहीं होने दूँगी स्वामी आपसे मेरी प्रार्थना है कि दूसरे विवाह के शुभावसर पर आप प्रसन रहते हुए सुरुची को पट्रानी सुरुची कहकर संबोधित करें पट्रानी सुरुची देख लिया आपने कितनी महान है महरानी सुनिती आप इस प्रकार भी तो कह सकते हैं कि वक्सदेश की राजकुमारी और कंपिला की पत्रानी सुरीची को अपना अधिकार कैसे लेना है यह सिखाने के आवश्यक्ता नहीं है सुरूची सुरीची नहीं, पत्रानी सुरीची कहिए तुम अपनी मर्यादा को लांगने का दुस्षाहस कर रही हो रानी सुनिती के सन्मुख आप उच स्वर में बोलकर मेरा अपमान कर रहें स्वामी ऐसा प्रतीत होता है कि कंपिला में पट्रानी का इस प्रकार अपमान करने की परमपरा है सुरूची नहीं महाराज नहीं अप क्रोधित ना हो आपको मेरी सोगंध शान्त रहे महराज विवा के पश्चात हर कन्या को नई परंपरा और वातावरन को समझने में कुछ समय लगता है पट्रानी सुरूची भी समय के साथ साथ स्वय में सब कुछ समझ जाएंगी अपने उधान के मुले पर मैं कभी कुछ नहीं समझूंगी मेरे अधिकार के माग में जो भी बादा आएगी उसे मैं शनमात्र में नश्च कर दूंगी इस पीहर वन प्रिदेश की इस जीन शीन कुटिया में आप मुझे क्यों ले आया है माराज ये राजमेहल के स्थान पर सरप्रत्रमिस कुटिया में प्रवेश करना क्या ये भी कंपिला की परमपरा है पटरानी सुरूची यहां हमारे पुझे पिताश्री पित्वी के प्रथम पुरुष मनु महाराज और माता शत्रूपा निवास करते हैं इस विवा के पश्चाद हमें सर्व प्रथम इनका अश्रवाद लेना होगा क्या आपने अपने व्रिद माता पिता को कंपिला के राजे से निकाल दिया है क्या व्रिद माता पिता को कंपिला में साथ रखने की परमपरा नहीं है स्रिष्टी के प्रथम पुरुष, महराज मनु और देविश अत्रूपा अर्थात हमारे पूजने सास और ससुर ने हमारे विवा के पश्चाद वानपरस्त आश्रम को स्वीकार कर लिया था वे स्वेच्छा से वानपरस्त को स्वीकार कर पानव के भविश्च को प्रेणा देने के उच्छुक है इस जीवन से किसी को प्रेणा मिलेगी, मुझे विश्वास नहीं होता मातरी देवो भवा, पित्री देवो भवा, आईश्माग्यवती भव, सभाग्यवती माताश्री, पिताश्री ये वत्स देश की राजकुमानी और अब आपके महांत पुत्र महराज उत्तानपात की पत्नी सुरुची है सुरुची प्रणाम करो पुत्रवदु सुरुची स्वभाग्यवती भव, पुत्रवती भव पुत्रवदु सुरुची स्वभाग्यवती भव, पुत्रवती भव पट्रानी सुनी थी, तुम्हारा त्याग परशंस्निय है, संसार की कोई भी नारी तुमसे त्याग की सिक्षा और आदश क्रहिंद कर सकती है परन्तु प्रजाती इच्छा का सम्मान करने के लिए तुम्हें इतना उतावलपन दिखाना आवश्यक में था हमें पूर्ण विश्वास है कि हमारे इश्ट देव जग्दीश्वर प्रवान विश्णों की क्रपा से तुम शीगरी एक महान पुत्र की माता बनोगा और वही युवराजपत पर प्रतिष्ठित भी होगा क्या आप मेरा अपमान कराने के लिए यहां लाए थे यदि सुनती कोई होने वाले युवराज की माता बनना है तो इसने ये भांती-भांती के श्यदियंत रजकर आपका विवहा मुझसे क्यों करवाया पुत्रवदु सुरुची किसी से बात करते समय तुम्हें मर्यादा का विशेश ध्यान रखना होगा स्मरन रखो अब तुम वद्सदेश की राजकुमारी नहीं मनकुल की पुत्रवदु हुए मुझे मर्यादा का भली भांती ज्यान है माताश्री किन्तु कोई मेरे अधिकारों में हस्त शेप करने का प्रयास करेगा तो मैं उसे कदापी शमा नहीं करूंगी महरानी सुनुती ने विवा के पूर्द मुझे वचन दिया था कि कमपिला की युवराज की माता और पट्रानी मैं बनूंगी ऐसा वचन देने का सुनीती को कोई अधिकार नहीं है क्योंकि मनुवश में पुरुश और इस्तरी समान भाव से हर समस्या पर विचार विमर्च करते हैं और दोनों की सहमती से यही नड़ने लिया जाता है पुत्रुतानपाद पट्रानी सुनीती ने जो वचन वत्स राजकुमारी सुरुची को दिये हैं क्या उसमें तुम्हारी सहमती है अर्थात पट्रानी सुनीती ने अपनी च्छा से वत्स राजकुमारी सुरुची को वचन दिये थे मनुवंश में इस प्रकार के निर्णे का तनिक भी महत नहीं हमें तो वही निर्णे स्विकार है जो पुरुष इस्त्री ने समान भावसर पूर्ण सहमती से लिए हूँ वस राजकमारी सुरुची हम तुम्हें पुत्रुतान पात की दूसरी वदू के रूप में तो स्विकार कर सकते हैं यह तो यह राज की माता और पट्रानी की रूप में कदापी नहीं मैं मनुवंश्यों के इस कूछ चक्र को कदापी स्विकार नहीं करूंगी मुझे कि ने स्वेच्छा से राजपार प्याग कर संसार को प्रेणा देने के लिए बानप्रस्त आश्रम स्विकार किया है क्या उसका इस प्रकार ग्रहस्त आश्रम की समस्याओं में हस्तक शेप करना उचित है क्या इस प्रकार आप बानप्रस्त की मर्यादां को खंडित नहीं कर रहें क्या भविश्य आपसे यही शिक्षा प्राब्त करेगा पट्रानी सुरूची अपनी खर्चता और दुश्चता पर नियंत्रण रखो पुत्र उत्तानपाद कुछे तुमसे ऐसे व्यवार की अपेक्षन नहीं थी मनो कुल में जन्देने वाली मा सवरूपा नारी का स्थान भगवान से भी उचा माना जाता है तुमें इस समय सुरूची का नहीं हमारा अपमान कर रहे हो वो तुमारी धर्म पत्ती है यदि तुम से उसका आदा नहीं करोगे तो वो तुमारा सम्मान कैसे करेगी पिताश्री महराज उत्तानपाद की शुब विवाह के अवसर पर आप इन्हें अपना शुभाशिश दे मुझे विश्वास है कि पट्रानी सुरूची कमपीला की परंपराओं से परिचित हो जाएंगी मैं आपको मिथ्य आश्वाशन देकर ब्रहमित नहीं करूँगी क्योंकि वत्स देश में किसी को प्रसंद करने के लिए चल और प्रपंच का सहारा नहीं लिया जाता जिन परंपराओं के संसकार जरम से ही मेरे माता पिता ने मुझे प्रदान किये हैं मैं कदापी उनका त्याग नहीं करूँगी पुत्र वदू सुरूची मैं तुम्हारे भावनाओं को समझती हूँ मुझे पूर्ण विश्वास है कि मेरा पुत्र अपनी पत्नी सुरूची को दिये हुए हर वचन का पालन करेगा यदि सुनिती न तुम्हें पट्रानी और युव्राज की माता बनाने का वचन दिया है तो हर मुल्य पर पूर्ण होगा यह आप क्या कह रही है देवी चत्रुपा अनुचित नहीं कह रही हूं स्वामी पत्नी यदि पर इस्थित्यों से विवश होकर कोई निर्णय कर ले तो क्या पत्नी को उसका सम्मान करना उचित नहीं मुझे भली भाती स्मरण है आपके प्रख्यात ग्रंद मनोस्स्मरती में पती पत्नी के संबंदों की व्यापक प्याख्या करते हुए आपने स्वयम लिखा है पती पत्नी को एक दुसरे का सम्मान और निर्णय का आदर करना आवश्यक है देवी शत्रुपा आदर तो हर निर्णय का करना आवश्यक है परन्त जिसके पक्ष में निर्णय लिया जा रहा है उसकी योगता का मुल्यांकन भी तो करना होगा वत्स देश में मेरी योगता पर किसी को संदे नहीं और आप भी मेरी योगता पर प्रश्ण चिन लगाने क कारे ना करे पुत्र रुतान पात अपनी इस नई पट्रानी को प्रसंद करने के लिए तुम्हें क्या क्या करना पड़ेगा ये तो मुझे क्यात नहीं तो क्या करके इसे राज महले जाओ इसके गर्व को संतुष्ट करो किसी भी प्रकार हमारे आदश्कुल की सुक्षांत नश्ट ना होने तो पुत्र उसे नश्ट ना होने दो और यदि तुमने पुत्थी और विवेक से काम ना लिया तो तो मुपास के पात्र भी बन जाओगे जो कुछ हुआ उसकी दोशी मैं हूँ पिताश्री आप सत्ती कह रहे थे सैयम और धेरी को तापकर मैंने बहुत बड़ी भूल की है मुझे तो मुझे तो क्षमा मांगने का अधिकार भी नहीं है किन्तु मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ पिताश्री मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि मैं मनुकुल की सुक्षांती और कंपिला की सम्रद्धी के लिए अपना सर्वस्वदा उपर लगा दूँग तुम्हारी जैसे सुशील पुत्र वदुपर मुझे पूर्ण विश्वास है जाहो पूत्र सुरुची तुम्हारी प्रतीक्षा कर नहीं होगी प्रणाम माताश्री प्रणाम पिताश्री चलिया महारानी कि देवी शत्रुपा ऐसा प्रतीत होता है कि हमारे कुल कोके से शत्रुपी कुद्रिष्टी लग गई हो आओ देवी हम अपने आरात्य जग्दीश्वर भगवान विश्णु से ये प्रात्ना करें कि वे हमारे पुत्रु तानपात सुनीती और सुरुची के चीवन की सुक्षान्ति को चिन भिन्ना होने दें आओ देवी जब तब रत महादेवी हमें आपकी व्यथा का ज्यान है परन्तु मृत्य लोग के हर प्राणी को अपने भाग्य और कर्मों के अनुसार ही फल भोगने पड़ते हैं आदर्श प्राणी वही है जो अपने समस्त सुख दुख हमारे चरणों में समर्पित करके अपने कर्तव्य का पालन करें स्वामी मुझे तो सुनीती सरवता निर्दोष दिखाए पड़ती है घटनाओ की चक्रव्यू में घेर कर उसके साथ ऐसा अन्याय क्यूं यह अन्याय नहीं है महादेवी यह भी अनंत लीला है जो अन्त में भक्त और भगवान का अंतर समात कर देती हैं अर्थात महादेवी जीव मात्र की स्वाभाविक इच्छा है सुक का भोग सुक और आनंद की प्राप्ति के लिए जीव अपना दुरलब जीवन नश्ट कर देता है और वो वास्तविक सुक और सच्चे आनंद का स्वाद नहीं चक पाता मैं कुछ समझी नहीं स्वामी महादेवी लक्ष्मी वास्तविक सुक और सच्चा आनंद जीव के लिए असंभव नहीं कठी नवष्य है अपने जीवन पत पर जो मनुश्य वास्तविक सुख और सच्चे आनंद को प्राप्त कर लेता है वो जीवन मिर्तु के चक्र से मुक्ति पाकर मुझ जगदीश्वर में विलीन हो जाता है और तब भक्त और भगवान का अंतर समाप्त हो जाता है इस संसार के समस्त रहस्यों के भी रहस्य आप हैं आपकी महिमा को कोई भी नहीं परख पाता मैं भी नहीं परख पाई तनिक्त सरल शब्दों में स्पर्ष्ट करें कि जीव वास्तविक सुख और सच्चा आनंद कैसे प्राप्त कर सकता है स्वामी महादेवी वास्तविक सुख और सच्चे आनंद की खोज में जीव को अपने भीतर की यात्रा करनी पड़ती है भीतर की यात्रा हा महादेवी हर जीव की आत्मा में मुझ परमात्मा का वास होता है भीतर की यात्रा में जीव के सम्मुक उसके विकार माया मुख मद लोग एहनकार और दुशकर्म बाधा बनकर खड़े हो जाते हैं जो मनुष्य इन विकारों से भैभीत न होकर भीतर की यात्रा में अपनी आत्मा को पहचान लेता है वो सतकर्मी और सदाचारी होकर पास्तों में मुझे पहचान लेता है मैं अभी भी कुछ नहीं समझी स्वामी धन और वैभों की अधिश्ठात्री महादेवी लक्ष्मी आनन तो 24 प्रहर आपके श्री मुख पर अपने संपून सुरूप के साथ विचरन करता रहता है फिर आनन प्राप्ति के लिए ये परिहास क्यों? ये परिहास नहीं है स्वामी महादेवी जीवन प्राप्त करने वाले जीव के लिए ज्यान और भक्ति प्राप्त करने के लिए दो ही मार्ग होते हैं एक बाहर का मार्ग और दूसरा भीतर का मार्ग बाहर की यात्रा में जीव सत्य को देख पाता है समझ पाता है किन्तु धारण नहीं कर पाता जबकि भीतर की यात्रा में यदी मनुष्य सफल हुआ तो वो स्वयम सत्य को धारण करके सत्य नारायन बन जाता है स्वामी भीतर की अनन्त यात्रा जीव किस प्रकार कर सकता है महादेवी अपने ही विकारों से संघर्ष करके अपने ही दुश्कर्मों को नश्ट करके अपने एहनकार का त्याग कर नर से नारायन बन सकता है महारानी सुनीती के सम्मुख इस समय जो घटनाय प्रस्तुत हो रही है वो उन्हें नारी से नारायनी बना देंगे अहो अहो स्वामी यह सुनकर मैं प्रसंद हुई मुझे विश्वास है कि सुनीती हर संघर्ष और परिक्षा में उतीर्ण होगी विश्वास तो हमें भी है महादेवी इसी कारण सुनीती के भविश्य को लेकर इस समय आप भावुक तथा चिंतित नहूं उसे अपने संघर्ष और परिक्षाओं में अपनी बुद्धी विवेक और हम पर आस्था का प्रमान प्रस्तुत करने दें स्वामी हर भक्त के जीवन में ऐसी कठोर परिक्षाई क्यों महादेवी परिक्षाओं की सफलता ही तो एक भक्त की भक्ति का प्रमान प्रस्तुत करती है यदि भक्त की भक्ति पाखंड हुई तो वो परिक्षाओं के सनमुख विवश होकर परिस्थितियों का दास बन जाता है और यदि भक्ति सच्ची हुई